आप दोस्तों, मैं हूं कबीर। दोस्तों, अभी फ्लिपकार्ट पे सेल लग गई है जिसमें प्राइसिंग वगैरह काफ़ी कम हो गया है फ़ोनों का। तो इस वीडियो में हम कंपेयर करेंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त फ़ोनों को जिनके अंदर काफ़ी बड़ा डिस्काउंट चल रहा है। एक है vivo का T three X five G, six G B RAM और one twenty eight G B storage के साथ। दूसरा फ़ोन है यहाँ पे poco का M six pro five G. इस फ़ोन पे भी काफ़ी अच्छा डिस्काउंट चल रहा है सिक्स जी बी रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी वाले वेरिएंट के अंदर। तो इन दोनों फ़ोनों को कंपेयर करेंगे और देखेंगे इन दोनों में से कौन सा ज़्यादा अच्छा है। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए दोस्तों वीडियो एंड तक देखिएगा और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियोस अब तक आती रहे। Poco M6 Pro के अंदर हमें ये सारी चीज़ें मिलती हैं बॉक्स के अंदर। एक मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल पढ़ने के लिए, उसके बाद रखा मिलता है कि ये सिम इजेक्टर टूल, फिर रखा मिलता है हमें एक ट्रांसपेरेंट सा कवर। पीछे का जो डिज़ाइन इसका थोड़ा सा मैटी है और थोड़ा सा यहाँ पे ग्लॉसी दिया हुआ है। सॉफ्ट सिलिकॉन में ये कवर है, क्वालिटी वगैरह इसकी काफ़ी सही है। फिर मिलती है हमें कि data cable type C to USB connectivity के साथ है, क्वालिटी वगैरह इसकी काफ़ी सही है और लेंथ वगैरह भी काफ़ी बड़ी मिलेगी आपको। एंड में रखा मिलता है हमें अडेप्टर 22.5 वाट की ब्रांडिंग के साथ, यूएसबी कनेक्टिविटी है। नीचे की तरफ यहाँ कुछ इसके वाट्स और एम्पियर्स वगैरह मिलते हैं लिखे हुए। फिर मिलता है हमें हमारा फ़ोन, ये ब्लैक कलर में हमने मंगाया है, इसका डिटेल लुक वगैरह बाद में देखेंगे। अब देखते हैं vivo के T three X five G के साथ हमें क्या क्या मिलता है। तो बॉक्स के ऊपर रखा मिलता है सबसे पहले फ़ोन, काफ़ी बढ़िया सी पैकिंग में रैप्ड है, ग्रीन कलर में हमने इसको मंगाया है। फिर रखे मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल पढ़ने के लिए और क्विक गाइड वगैरह भी ये साथ में मिलती है हमें। फिर रखा मिलता है हमें कि ट्रांसपेरेंट सा कवर, क्वालिटी वगैरह इसकी भी काफ़ी सही है, सॉफ्ट सिलिकॉन कवर है। फिर मिलती है एक डेटा केबल रखी हुई, type C to USB connectivity के साथ है, काफ़ी फास्ट डेटा केबल है ये और यहाँ पे लेंथ वगैरह भी इसकी काफ़ी सही है। फिर रखा मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल एंड में रखा मिलता है हमारा charger, type C to USB connectivity के साथ है, 44 वाट का ये fast charger है। तो चार्जर हमें ज़्यादा बढ़िया vivo के फ़ोन के साथ मिलता है poco के कंपेयर में। उसी के साथ दोस्तों डिज़ाइनिंग वगैरह की बात करें तो यहाँ पे काफ़ी बढ़िया सा डिज़ाइनिंग है, काफ़ी शाइनी डिज़ाइन है। poco में बिल्कुल सिंपल सा डिज़ाइन दिया गया है, जबकि vivo के अंदर काफ़ी यहाँ पे रॉयल फील वाला डिज़ाइन दिया गया है। कैमरा मॉड्यूल दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया दिए गए, लेकिन मुझे पर्सनली जो ज़्यादा अच्छा लगा वो poco का मॉड्यूल ज़्यादा बढ़िया लगा। कैमरे बिल्कुल अलग अलग दिए हुए हैं, वहीं पर रिंग बना दी गई है vivo के अंदर। इसी के साथ जो poco के बैक का डिज़ाइन है ये पूरा ग्लास के अंदर दिया गया है, फिंगरप्रिंट वगैरह की थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है इसी के अंदर। vivo का डिज़ाइन जो है यहाँ पे प्लास्टिक के अंदर दिया गया है, इस पर फिंगरप्रिंट वगैरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। वेट वगैरह की बात करूँ तो दोनों फ़ोनों में आपको सेम सा ही वेट मिलेगा 199 ग्राम का। इन हैंड फील काफ़ी बढ़िया इन दोनों फ़ोनों की। I P sixty four rating के साथ आता है vivo का फ़ोन और I P fifty three rating के साथ आता है यहाँ poco का फ़ोन। बिल्ड क्वालिटी वगैरह में तो यहाँ पे मुझे poco का डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया लगा। आपको इन दोनों फ़ोनों में से किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, vivo वाले फ़ोन का या poco वाले फ़ोन का। चलो ऑन कर लेते हैं हम अपने फ़ोन और देख लेते हैं कुछ इनके इंटरनल फीचर्स वगैरह। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे इनका यूज़र इंटरफेस दिया गया है, ये इनका ऐप ड्रॉयर है। vivo में थोड़ी सी लिमिटेड एप्लीकेशंस मिलेंगी जो पहले से इंस्टॉल है, वहीं poco के अंदर काफ़ी सारा एक्स्ट्रा एप्लीकेशन है जो कि आपको पहले से इंस्टॉल मिलेगी।
दोनों के यहाँ पे एप्लीकेशन आइकन्स वगैरह काफ़ी ज़बरदस्त है, लेकिन vivo के अंदर हमें एक बढ़िया फीचर मिलेगा या मल्टीटास्किंग का ऑप्शन मिल जाएगा और मल्टीटास्किंग काफ़ी कन्वीनियंट तरीके से हो जाएगी और काफ़ी बढ़िया से यहाँ पे यूज़र एक्सपीरियंस मिलेगा आपको। display डिज़ाइनिंग की बात करें तो दोनों ही फ़ोन में यहाँ पंच होल वाला डिज़ाइन है। बेजल्स वगैरह वैसे तो दोनों फ़ोन में सेम से, लेकिन मुझे थोड़े से यहाँ पे छोटे लगे vivo के बेजल्स और नीचे के चिन्ह वगैरह तो दोनों फ़ोनों में एक जैसी ही मिलेगी आपको। तो display डिज़ाइनिंग में तो कोई बड़ा फ़र्क नहीं मिलेगा। display क्वालिटी में देखते हैं, ये vivo का display क्वालिटी, इसके अंदर हमें एलसीडी मिलेगा, 6.72 इंच का display साइज़ है। उसी के साथ यहाँ पे फुल एच डी प्लस का सपोर्ट भी मिलेगा। पीपीआई इसके अंदर हमें मिलेंगे 393 और जो यहाँ पे वीडियो का एक्सपीरियंस है वो काफ़ी सही है, कलर्स वगैरह काफ़ी बढ़िया आ रहा है और वीडियो के अंदर जो कंट्रास्ट वगैरह है वो भी काफ़ी बढ़िया मिलेंगे आपको। अगर आप यूट्यूब पे या जनरली मूवीज़ वगैरह देखते हैं तो आपको यहाँ पे काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस मिल जाएगा vivo के अंदर, क्योंकि इसके अंदर आपको पीक ब्राइटनेस जो मिलेगी थाउजेंड निट्स की मिलेगी, जो कि काफ़ी ज़्यादा होती है। उसी के साथ जो शेडो वगैरह का इशू है वो इस फ़ोन के अंदर बहुत ही ज़्यादा कम दिया गया है, जिससे हमें यहाँ पे व्यूइंग एक्सपीरियंस जो है काफ़ी बढ़िया मिलता है। तो display क्वालिटी तो vivo की काफ़ी बढ़िया है। अब poco m6 Pro के अंदर चेक कर लेते हैं वीडियो क्वालिटी कैसी है। तो ये दोस्तों poco M6 में वीडियो क्वालिटी मिलेगी आपको। इसके अंदर थोड़ा सा ये इशू मिलेगा, आपको अपनी ही शेडो दिखेगी, जिसकी वजह से यहाँ पे जो वीविंग एक्सपीरियंस है वो थोड़ा सा ख़राब हो जाता है। और अगर आप ज़्यादा लाइट वगैरह में या इसके अंदर डार्क मूवी वगैरह देखते हैं, जैसे अंधेरे की थोड़ी सी मूवी है, तो आपको वहाँ पे भी ये इशू देखने को ज़्यादा मिलेगा। उसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको मिलेगी I P S L C D display, six point seven nine inches का इसका display साइज़ है। ये vivo से थोड़ा सा बड़ा है। फुल एच डी प्लस ये फ़ोन सपोर्ट करता है। उसी के साथ P P I three ninety six मिलेंगे आपको। फ्रंट में यहाँ पे क्रॉनिकल गोरिल्ला ग्लास वी थ्री की प्रोटेक्शन भी मिलेगी, लेकिन इसके अंदर जो हमें पीक ब्राइटनेस मिलेगी वो vivo के कंपेयर में लगभग आधी मिलेगी। उसके अंदर थाउजेंड निट्स की थी, इसके अंदर फाइव फिफ्टी निट्स की है। जो यहाँ पे वीवो एक्सपीरियंस है मुझे vivo के फ़ोन में ज़्यादा बढ़िया लगा compare to Poco M six Pro. तो अगर आपको वीडियो वगैरह के हिसाब से फ़ोन चाहिए तो आप vivo का फ़ोन देखें, क्योंकि इसके अंदर आपको वीडियो एक्सपीरियंस काफ़ी बढ़िया मिलेगा। चलिए चेक कर लेते हैं दोनों फ़ोनों के अंदर रिफ्रेश रेट हमें कितने मिलते हैं सेटिंग्स में चल के। तो यहाँ पे काफ़ी बढ़िया सा रिफ्रेश रेट मिल जाएगा हमें vivo के अंदर 120 हर्ट्ज़ का। वहीं poco के फ़ोन के अंदर जो हमें रिफ्रेश रेट दिया गया वो 90 हर्ट्ज़ का दिया गया। तो यहाँ पर हमें एक बड़ा सा डिफरेंस देखने को मिल जाता है रिफ्रेश रेट के अंदर। स्क्रॉलिंग वगैरह रिफ्रेश रेट बढ़ाने के बाद दोनों फ़ोनों में काफ़ी स्मूथ है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे बढ़िया हमें रिफ्रेश रेट vivo के अंदर मिल रहा है, तो यहाँ पे स्क्रॉलिंग भी vivo की ज़्यादा बढ़िया मिलेगी। कंप्लीट फिजिकली लुक की बात करें तो दोनों फ़ोनों के अंदर नीचे की तरफ दिए हुए गए यहाँ पे speakers, type C port, three point five M का जैक मिलेगा यहाँ पे vivo में नीचे की तरफ, और दोनों फ़ोनों में माइक दिए गए। ऊपर के साइड में एक मिलेगा I R remote control option जो poco में मिलेगा, और एक थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक। राइट साइड पे मिलेंगे on off button, volume control keys और फिंगरप्रिंट सेंसर। लेफ्ट साइड पे मिलेगा यहाँ पे दोनों फ़ोनों में सिम लगाने का स्पेस। ये दोनों फ़ोनों की सिम ट्रे, इन दोनों फ़ोनों में ही आप दो सिम के साथ एक मेमोरी कार्ड नहीं लगा सकते। ये एक हाइब्रिड फ़ोन है। इंटरनल स्टोरेज हमारे दोनों ही फ़ोनों में मिलेगी, चेक कर लेते हैं यूज़ करने के लिए कितनी मिलती है। तो लगभग यहाँ पे इक्कीस पॉइंट तैंतीस जी बी के आसपास कट के मिलती है vivo में, और यहाँ पे इक्कीस जी बी के आसपास जो कट के मिलती है वो मिलती है poco में। तो लगभग यहाँ पे चार सौ एम बी के आसपास ज़्यादा मिलेगी हमें poco वाले फ़ोन के अंदर इंटरनल स्टोरेज। रैम वगैरह की बात करें तो दोस्तों दोनों ही फ़ोनों के अंदर यहाँ पे हमें सिक्स जी बी रैम का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि काफ़ी बढ़िया है। और वर्चुअली चाहे तो हम इनकी रैम एक्सपेंड भी कर सकते हैं, दोनों ही फ़ोन ट्वेल्व जी बी रैम की परफॉर्मेंस दे देंगे।
जब हमने six G B virtually RAM बढ़ा लेंगे। एंड्रॉयड वर्जन की बात करें तो थर्टीन वर्जन मिलेगा हमें यहाँ पे poco के अंदर और फोर्टीन वर्जन मिलेगा हमें यहाँ पे vivo के अंदर। सिक्योरिटी अपडेट्स वगैरह वैसे हमें दोनों फ़ोनों के अंदर टाइमली मिलते रहेंगे। तो सॉफ्टवेयर के मामले में यहाँ पे मुझे थोड़ा सा ज़्यादा बढ़िया लगा vivo का, क्योंकि लेटेस्ट वर्जन मिल रहा फोर्टीन और अभी poco के अंदर फोर्टीन का अपग्रेड भी देखने को नहीं मिला। उसी के साथ दोस्तों यहाँ पर परफॉर्मेंस वगैरह की बात करूँ, एप्लीकेशन वगैरह कितनी देर में ओपन हो रही है तो ओपन करके देख लेते हैं। यहाँ पे काफ़ी फास्ट ओपन हो गया क्रोम vivo के अंदर और थोड़ा सा poco में टाइम लगा। मैसेज भी vivo के अंदर थोड़ा फास्टली ओपन हो गया और poco के अंदर थोड़ा डिले मिला। वहीं डायलर भी हमें यहाँ पे vivo के अंदर ज़्यादा फास्ट ओपन मिला। तो परफॉर्मेंस के अंदर यहाँ vivo का फ़ोन ज़्यादा फास्ट मिलेगा आपको। प्रोसेसर वगैरह की बात करें तो poco M6 Pro के अंदर Qualcomm Snapdragon 4 generation 2 4 nanometer का प्रोसेसर मिलेगा। वहीं vivo के अंदर इससे काफ़ी ज़्यादा fast processor मिल जाता है। Qualcomm Snapdragon 6 generation 1 4 nanometer का प्रोसेसर मिल जाता है। तो यहाँ पर हमें सीधा सीधा ज़्यादा fast processor vivo के अंदर मिलेगा। इसकी परफॉर्मेंस वगैरह काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, अगर आप गेमिंग वगैरह के हिसाब से देख रहे हैं और मल्टीटास्किंग के हिसाब से vivo के अंदर आपको प्रोसेसर तो अच्छा मिलेगा ही। इनके ऑपरेटिंग सिस्टम में भी काफ़ी सारे फीचर्स ऐड कर दिए जो मल्टीटास्किंग के अंदर काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। इसी के साथ आप अगर एक जनरल यूज़र हैं, आपको ज़्यादा गेमिंग वगैरह नहीं करनी, थोड़ा बहुत व्हाट्सएप या सोशल मीडिया चलाना है, तो आपको vivo के अंदर ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस मिलेगी, क्योंकि इसके अंदर आपको किसी भी तरीके का हैंग या लैगिंग टाइप का इशू देखने को बिल्कुल नहीं मिलेगा। बैटरी की बात करें तो सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलेगी vivo के अंदर और फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी यहाँ पे poco के अंदर। और ज़्यादा fast charging भी हमें यहाँ पे vivo के साथ मिलती है फोर्टी फोर वाट की। तो बैकअप वगैरह तो ज़्यादा बढ़िया vivo का ही रहेगा और fast charging भी मिलेगी हमें। कनेक्टिविटी की बात करें तो दोनों ही फ़ोन हमें 5G कनेक्टिविटी के साथ मिलते हैं। vivo वाले फ़ोन के अंदर हमें आठ 5G बैंड मिलेंगे, वहीं poco वाले फ़ोन के अंदर हमें सात 5G बैंड मिलेंगे। कनेक्टिविटी के मामले में vivo ज़्यादा बढ़िया है। कैमरे की बात करें तो दोस्तों मेन कैमरा इसके अंदर मिलेगा 50 मेगापिक्सल का, सेकंड कैमरा हमें मिलेगा यहाँ पे 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा और फ्रंट कैमरा मिलेगा 8 मेगापिक्सल का। वहीं poco के अंदर भी यहाँ 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा और फ्रंट कैमरा इसके अंदर भी 8 मेगापिक्सल का। रियलिटी में देखते हैं किसकी पिक्चर क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया मिलेगी हमें। तो ये दोस्तों दोनों फ़ोनों के कैमरे और यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन भी दिए गए हैं कैमरे के अंदर, जैसे पोर्ट्रेट मोड, नाइट मोड और यहाँ पे poco के अंदर 50 मेगापिक्सल का एक डेडिकेटेड मोड भी दिया गया है। वहीं vivo के अंदर काफ़ी ज़्यादा और ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे लाइव फोटो का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो ये दोनों फ़ोनों की यहाँ पे हमें पिक्चर क्वालिटी मिलेगी। vivo के अंदर यहाँ पे थोड़े से कलर्स वगैरह ज़्यादा ब्राइट मिलेंगे हमें, वहीं poco के अंदर थोड़े से डल मिलेंगे कलर। क्लियरिटी वगैरह दोनों फ़ोनों में काफ़ी बढ़िया दोस्तों, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट जो हमें पिक्चर के अंदर मिल रहे हैं वो मिल रहा है vivo के अंदर। इसी के साथ इन दोनों में एक बड़ा और डिफरेंस है इनके प्राइसिंग को लेके। poco का जो प्राइस है यहाँ पे दस हज़ार रुपये, वहीं vivo का जो प्राइस है पंद्रह हज़ार रुपये। दोनों फ़ोनों में पाँच हज़ार रुपये का डिफरेंस है, लेकिन अभी जो डिस्काउंट चल रहा है उस हिसाब से poco का प्राइस हो जाता है यहाँ पे साढ़े नौ हज़ार रुपये और vivo का प्राइस हो जाता है साढ़े तेरह हज़ार रुपये। लेकिन अब भी इनमें चार हज़ार रुपये का मेजर डिफरेंस है। तो दोस्तों साढ़े नौ हज़ार रुपये के अंदर poco का जो M6 Pro है ये एक बहुत ही बढ़िया डील है अगर आपका बजट साढ़े नौ हज़ार रुपये। वहीं आप थोड़े से ज़्यादा पैसा खर्च करना चाहते हैं तो vivo का फ़ोन भी देख सकते हैं, लेकिन इन दोनों में तो ज़्यादा बढ़िया vivo का ही फ़ोन रहेगा। प्राइस तो ज़्यादा है लेकिन फीचर्स भी आपको ज़्यादा ही मिलेंगे।
आपको इन दोनों में से कौन सा फ़ोन ज़्यादा अच्छा लगा दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप तक आती रहें। उसी के साथ अगर आप इन फ़ोन का कंपैरिजन किसी और फ़ोन से देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग या कंपैरिजन के साथ।